Hello students, welcome to this video and in this video we are going to deal with the exercise 2F. Okay, last video में हमने Factorization पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करा था, ठीक है, based on difference of squares. इस वीडियो में हम एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देखो, 25x square minus sixty four y square, इस क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करेंगे? सो, हम इसको ब्लैंक स्क्रीन पे चलते हैं। ओके, सो आपके पास क्वेश्चन है 25 x square minus sixty four y square. Okay, अब आपको इसको सॉल्व करना है, तो आप कैसे सॉल्व करेंगे? 25 एक्स स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हैं बताओ? 5x का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि देखो ये पूरा स्क्वायर करने पे वैसा ही आ जाएगा, 25 एक्स स्क्वायर ही आ जाएगा। Okay, minus sixty four y square. अब 64 किसका स्क्वायर है? तो 8 का स्क्वायर है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं एट वाई का होल स्क्वायर। अब देखो ये किस फॉर्म में आ गया, ये आ गया a square minus b square के फॉर्म में। तो अब आप इसको कैसे लिख सकते हैं, five x plus eight y into five x minus eight y. Okay, so आप इसको लिख सकते हैं ऐसे। सो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो सेकंड नंबर उसी टाइप का है, यहाँ पर टेन का स्क्वायर माइनस थ्री एक्स का स्क्वायर आप कर लोगे, ठीक है। मैं आपको अच्छे अच्छे क्वेश्चन बताता हूँ थोड़ा। मैं आपको फोर्थ नंबर क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। देखो फोर्थ नंबर क्वेश्चन है three x plus five y का whole square minus four z square, ठीक है। तो इसको क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। ये भी बेसिक सा क्वेश्चन है बट थोड़ा लंबा दिख रहा है इसलिए मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ, ठीक है। Three x plus five y का whole square minus four z square, ये आपको सॉल्व करना है। तो आप देखो three x plus five y का होल स्क्वायर को तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, लेकिन फोर जेड स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हैं बताओ? फोर जेड स्क्वायर को मैं यहाँ लिख देता हूँ, आप लिख सकते हैं टू जेड का होल स्क्वायर, है ना। एक सेकेंड, मेरे से गलती हो गया, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, टू जेड का होल स्क्वायर। अब आप क्या कर सकते हैं, देखो ये किस फॉर्म में आ गया, ये आ गया a square minus b square के फॉर्म में। अब आप इसको कैसे लिखोगे बताओ, a plus b into a minus b. So ये क्वेश्चन आप इस तरह बना लोगे, बना लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फाइव नंबर क्वेश्चन, देखो 150 फिफ्टी माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, इसको आप कैसे सॉल्व करोगे? तो चलो हम लोग ब्लैंक स्क्रीन पे चलते हैं। 150, एक सेकेंड, 150 माइनस सिक्स एक्स का होल स्क्वायर, तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे? देखो यहाँ पर आप सिक्स कॉमन ले सकते हैं दोनों से, तो हमने यहाँ सिक्स कॉमन ले लिया, यहाँ बच गया ट्वेंटी फाइव माइनस यहाँ पर बच गया एक्स स्क्वायर। ओके, अब आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो मैं इसको रेड से लिख देता हूँ। फाइव, ट्वेंटी फाइव को आप क्या लिख सकते हैं, फाइव का स्क्वायर माइनस एक्स को आप, एक्स का स्क्वायर ही है, ठीक है, ऐसे रख लिख दिया हमने, और ये सिक्स। अब देखो ये किस फॉर्म में आ गया, A square minus B square में, तो आप इसको सॉल्व कर देंगे six into A plus B यानी five plus x into A minus B यानी फाइव माइनस एक्स। सो ये basically A plus B into A minus B पे सॉल्व हो जाएगा। सो ये क्वेश्चन भी हमने बना लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखो मैं आपको कुछ क्वेश्चंस, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करा रहा हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी आए। चलो तीसरा, अब हम क्वेश्चन जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनाएंगे हम लोग thirteen number question, that is A plus B to the whole cube minus A minus B. Okay, so इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं। चलते हैं हम लोग ब्लैक स्क्रीन की ओर। चलो आप यहाँ पर आ जाओ। ए प्लस बी का whole cube minus A minus B, ठीक है, आपको ये सॉल्व करना है। तो आप क्या करो बेसिकली, देखो ए प्लस बी का होल क्यूब माइनस यहाँ पे हमने कॉमन ले लिया, यहाँ पे आप लिख सकते हैं A plus B. Okay, so अब देखो आप यहाँ पे दो टर्म है, ठीक है, दो टर्म, ए प्लस बी का होल क्यूब और ए प्लस बी का पावर वन। तो आप बताओ इस दोनों में क्या कॉमन ले सकते हो, तो आप ले सकते हैं कॉमन ए प्लस बी, तो हमने ले लिया कॉमन ए प्लस बी, यहाँ से हमने कॉमन ले लिया। ओके, अब ब्रैकेट के अंदर आपके पास क्या बच जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर यहाँ से बच गया, ठीक है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस ये ए प्लस बी है तो ये कितना हो गया वन, यहाँ पे बच गया वन। ओके, सो मैं यहाँ लिख देता हूँ, एक सेकेंड, यहाँ पे लिख दिया मैंने वन और ये ब्रैकेट बंद कर दिया हमने। ओके, सो अब देखो ये वाला जो टर्म है, ये ए प्लस बी का whole square minus one, one का स्क्वायर लिख सकते हैं अब यहाँ पे वन को, ठीक है, तो A square minus B square के फॉर्म में आ गया। अब आप इसको आगे मैनिपुलेट कर देंगे A plus B into A minus B में, तो ये पूरी तरह सॉल्व हो जाएगा। सो I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप ले लो, ये फोर्टीन नंबर क्वेश्चन ले लो। देखो one zero eight A square minus three B minus C का होल स्क्वायर। ओके, सो आप इसको कैसे सॉल्व करोगे, तो देखो आप यहाँ पे नेक्स्ट हम लोग ब्लैंक स्क्रीन की ओर चलते हैं। देखो क्या है हमारे पास क्वेश्चन है one zero eight A square minus three B minus C whole square, ठीक है, ये हमारे पास क्वेश्चन है। तो आप यहाँ से क्या कॉमन ले सकते हैं बताओ, इन दोनों टर्म को देखो, ध्यान से देखो इन दोनों टर्म्स को, आप यहाँ से क्या कॉमन ले सकते हैं, आप बेसिकली यहाँ से कॉमन ले सकते हैं थ्री, ठीक है, हमने ले लिया थ्री कॉमन। तो वन ज़ीरो एट, यहाँ से देखो वन ज़ीरो एट वाले टर्म में आप क्या लिखोगे, वन ज़ीरो एट वाले टर्म में आप लिखोगे थ्री सिक्स थर्टी सिक्स, है ना, और A square minus three B minus C का whole square, okay, B minus C का, सॉरी ये थ्री तो आप नहीं लिख सकते ना यहाँ पर, एक सेकेंड मेरे से गलती हो गया, ये थ्री से थ्री नहीं लिख सकते हम लोग यहाँ पर, क्योंकि ये थ्री तो हमने कॉमन ले लिया है। यहाँ पर आप लिख सकते हैं बी माइनस सी का होल स्क्वायर, ओके। अब देखो यहाँ पर एक और बार आपको मैनिपुलेट करना होगा, यहाँ पर थर्टी सिक्स ए स्क्वायर को आप लिख सकते हैं six A square minus B minus C का होल स्क्वायर, ये ब्रैकेट के अंदर यहाँ पर हमने कॉमन लिया थ्री। अब देखो अब ये किसके फॉर्म में आ गया, ये आ गया फॉर्म में A square minus B square के फॉर्म में। सो अब आप यहाँ से इसको सॉल्व कर सकते हैं A plus B into A minus B पे। सो मैं बस आपको इस क्वेश्चन में हिंट दिया, आप इसको सॉल्व कर लेना, ओके। सो I hope आपको ये क्वेश्चंस भी समझ आ गए होंगे। एंड अब जो एक्सरसाइज में जो भी क्वेश्चंस गिवन है आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। आई गारंटी you that आप आराम से इसको सॉल्व कर सकते हैं। आप बस इसका स्क्रीनशॉट ले लो या वीडियो को पॉज करके इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करो ताकि आपका कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो। So till then students, thank you.